दोस्तों Vodafone आइडिया ने भी अपने कस्टमर्स को लुभाने का तैय कर लिया है कि भाईया कहीं भाग ना जाए क्योंकि जाने को वह एर टेल पर भी जा सकते हैं वह वी आई पर रुकने का वह सोच रहे हैं कि क्यों रुके हूँ है 4G है तो चलो टीके रहते हैं लेकिन आप अपने कस्टमर्स को रोकने के लिए अब ये 130 GB डेटा दे रहे हैं वो भी पूरे 13 महीने के लिए कि अगर आप eligible हो तो वो आपको हर 28 वे दिन पर 10 GB डेटा दे देगा अब आपको गया eligibility का कैसे पता लएगा देखो प्रिपेट सीम होना चीए आपके पास में और प्लान असान येगी deactivate हो रख है भाई उसको recharge करवाते रो time to time और आपका प्लान होना चीए 239 से लेकर 3199 के बीच वाला कोई से भी प्लान सेलेक्ट कर लो या इन में से कोई भी एक प्लान सेलेक्ट कर लो उन में से हर प्लान अंधर प्रदेश मध्यपरदेश आसाम नौर्थीच उरिसा से नहीं होने चाहिए क्योंकि वहां पर यह ओफर अभी अवलेबल नहीं हो रहा है बाकी के स्टेट में अवलेबल कर रहा है तो अगर आप eligible हो तो आप इन नंबर को डायल करके अपना प्लान अक्टिवेट देखते होंगे की काफी दादा अमीरी दिखा रहे होते हैं अपनी मेरे पास इतना ज़्यूरियस का रही है मेरा घर देख लो और अपने एक्सपेंसिब कपड़े दिखाते रहते होंगे लेकिन चाइना के अंदर इस तरीके के इंफ्लेंसर को बैं किया जा रहा है सोशल मी के उपर सभी को बैं किया जा रहा है इसके अंदर चाहिए सिस्टर अबलोन हो मिश्टर बू हो या हॉंक वांग जिंग हो तो इस तरीके के जितने बी उल्टे सीधे नाम है उन सभी को हटाया जा रहा है वहां से क्योंकि भाई ये एक अन एथिकल कंटेंट की केटेगरी मे डाल दिया गया है कि आप अपनी लग्जूरियस लाइफ अपने तकी रखो आम पबलिक में मत दिखाओ कि आप इतने लैविशिंग लाइफ जी रहे हो उपर से आप अपने माइनर किड्स को भी दिखा रहे हो नोटों की गड़ी लेके महंगे महंगे फोन लेके या कर रहे हो वह काफी जादा अनएथिकल है बाकी जनताओं के लिए तो इस वज़े से ही शायद स्कूल में या फिर कई ऑफिस में या फिर जगे जगे पर एक ड्रेस होती है सेट ताकि कोई उचा नीचा ना लगे जो हमारे को बच्पन में सिखाई जाती थी कि वह या उच नहीं होनी चाहिए तो सभी सेम होने चीज़े तो यहां पर यह सारी चीज़े होने की वज़े से वाई उनको हटाया जा रहा है कि निकलो तुम्हारी कोई जूरती ने सोशल मेडिया को क्योंकि अगर तुम्हारे पास पैसे हैं तो हैं क्यों सोशल मेडिया के ऊपर आ रहे ह ये पैसे से पैसे बनाने वाली स्किम चाइना में नहीं चलती है इसको किसी बिजनस में लगा और अगर तिरवाब पैसा है तो मत दिखा दोस्तों कुछ महीनों पहले रश्मी का मंदाना की एक डीफ वेक से वीडियो निकल कर आती है सामने जिसके अंदर उनको दिखाया जाता है किसी और के बॉड़ी के उपर उनका फेस लगा दिया जाता है जिससे की मतलब काफी जादा बवाल क्रेट हो जाता है और रश्मी का मंदाना भी इस पे कहती है यह कैसा है मेरे फेस तुम कहीं पर लगा रहे हो लेकर उसके कुछ दिनों बाद फिर हमको देखना को मिलती है एनिमल मूबी और इनिमल मूबी में जिस तरीके से करदार दिखाया जाता है उनका उसको देखके तो लगता है कि यहीं सब कुछ देख लिया तो उस वीडियो म है जिसके वाद में अगेन यह बवाल शुरू हो चुका है कि रोख रश्मी का मंदान है कि एक और वीडियो वायरल हो चुक है शायद आने वाले टाइम में हमें पुषपा देखने को मिल रही है इस वजए से भी यह थोड़ी बहुत हाइप चलती है क्योंकि डिफेक की वी उसके लिए भी उन्होंने डिसाइड किया था कि मैं अपनी आइबॉल के ओपर टैटू करवाऊंगी लेकिन उस टैटू के चक्कर में इनकी आँखों की रोश्णी ही चली गई और पूरे तीन हफतों बाद जब इनकी रोश्णी आई इन्होंने का भई अब मैं कसम खाती ह अब मैं इस तरीके की चीज़े बिलुकुल भी नहीं करूंगी और जैसे ही कुछ दिन बीते तो ये सिद्धा ब्राजील चली गई घूमने के लिए और एक्शुली मैं ये गैटो मोरेनो नाम के एक टैटू आर्टिस्ट के पास ही गई थी अपनी आइबॉल को दुबारा स से टैटू करवाने के लिए जहां पर इन्होंने ब्लू और ब्लैकिश टाइप की अपनी आइबॉल करवा ली जो कि कुछ इस तरीके की दिखती है मतलब इतना कुछ गुजरने के बाद भी इनके दिमाग में यहीं चड़ता रहा था कि भाई नहीं टैटू करवाने करवान ने उचिस तरीके से घुटने टेक दिए कि मतलब पहली निंग के खतम होने के बाद में यह वो तो काविया नाम की जो महिला थी वो तो पहले ही चली गई थी कि चलो छोड़ो अब तो काम हो गया हम महीं शोपिंग करने चली जाती हूं तो यहां पर अब लोग सोच मिला होगा शारू खान की टीम को तो भाईया उनको मिले हैं 20 करोड रुपे जीतने के संराइजर हैदराबाद को मिले है 12.5 करोड रुपे हारने के मदलब की 2nd runner आने के और उपर से राजिस्थान रॉयल्स को मिले है 7 करोड रुपे तीसरे नमबर पर आने पर और चौत्छ नमबर पर RCBI यह तो उनको भी भाया साड़े चे करोड़ रुपे दे दिये कि इतना लेके खुश हो जाओ कितने कम मिले तुम्हें सिर्फ साड़े तेरा करोड़ रुपे ही तो कम मिले हैं खुश रहो इसी में